आज हम बनाएंगे prawns Poi मसाला। के लिए हमको चाहिए प्रॉन्स। यहाँ पर मैंने आधा किलो प्रॉन्स को अच्छे से साफ करके रखा है। उसके लिए चाहिए पोई का पत्ता काट के यहाँ पर मैंने रखा है। एक आलू मैंने उसको काट के रखा है, पोई का डंठल, एक कप कटा हुआ कद्दू, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, कटा हुआ ऑनियन, कटा हुआ ग्रीन चिली, एक लहसुन का पूरा एक लहसुन का कली। और यहाँ पर मैंने कुछ मसाला पानी में सोक करके रखा है। यहाँ पर मैंने लिया है वन टेबलस्पून जीरा, वन टेबलस्पून सरसों का दाना और वन टेबलस्पून पोस्तो। इसको मैंने पानी में भिगो के रखा है। अब हम इसका एक फाइन पेस्ट बनाएंगे। अब हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें हम पानी में भिगोया हुआ जो मसाला है उसमें डालेंगे और उसमें डालेंगे लहसुन की कलियां। इसको हम एक, एक अच्छा फाइन पेस्ट बना लेंगे। गैस पर मैंने पैन ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून सरसों का तेल। तेल को हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ। जब तक तेल गरम हो रहा है अब हम प्रॉन्स को सॉल्ट और हल्दी में मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर मैंने आधा टेबलस्पून लिया है सॉल्ट और आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम फिश को फ्राई करेंगे। हाई मीडियम फ्लेम पर हमने प्रॉन्स को सात से आठ मिनट फ्राई कर लिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अभी पैन हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें लेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ ऑनियन। हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। ऑनियन को। ऑनियन हमारा हाफ फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली। इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे।
मसाला हमारा फ्राई हो रहा है। अब हम इसमें डालेंगे half teaspoon salt, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर। तो हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला को हमको बहुत ज्यादा नहीं भूनना है, मीडियम फ्लेम पर हम मसाला को और थोड़ा सा भूनेंगे। अभी मसाला हमारा हो गया है। अब हम इसमें वेजिटेबल ऐड करेंगे। कटा हुआ कद्दू, आलू और पोई का डंठल। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्जी हमारा मसाले में बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें कटा हुआ पोई डाल देंगे, डालेंगे एक कप पानी। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर दस मिनट तक पका लेंगे। अभी टेन मिनट हो गया है। अब हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। वाह, बहुत अच्छा खुशबू आना सब्जी से शुरू हो गया है। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ प्रॉन्स को, मैंने यहाँ पर आधा प्रॉन्स को कूट के रखा है और आधा प्रॉन्स ऐसे ही हम डालेंगे। आप चाहो तो इसे मिक्सी में भी दरदरा पीस सकते हो। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर ढककर और फाइव मिनट तक पका लेंगे। अभी फाइव मिनट हो गया है और सब्जी भी हमारा पूरा बन गया है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अभी हमारा prawns Poi मसाला रेडी है सर्व के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। Thank you.